सभी देश वासियों को आधर पूरवक नवश्कार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महिने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दौरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुई है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मुरुत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वाइरस ने एक वाइरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है विश्व भर में करोडों जिन्दगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिन्दगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दे से ही लगातार सुनते आए है कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले की दुनिया को वैश्चिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हम दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हाँ सांस्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट्र के रूप में आज हमें बहुत एहम मोड पर खड़े है इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक अवसर लेकर आई है मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूँ जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज 2,00,00 PPE और 2,00,00 N95 मास बनाए जा रहे है यह हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पुरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृति भारत के संस्कार उस आत्मन्दिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो, जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विया, इसकी सोच रखती हो, जो पृत्वी को मा मांती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है, भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है, भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पड़ता ही है, जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है, तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है, टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभियानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है, इंटरनेशनल सोलर अलाइंस, ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप, भारत की दुनिया को सौगात है, इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल, मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है, जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है, इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंशा होती है, तो स्वाभाविक है, हर भारतिय गर्व करता है, दुनिया को विश्वास होने लगा है, कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है, मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है, सवाल यह है, कि आखिर कैसे, इस सवाल का भी उत्तर है, 130 करोड देश वाजियों का, आत्मनिर भर भारत का संकल्प, साथियों, हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है, भारत जब सम्रत्य था, सोने की चिडिया कहां जाता था, संपन्न था, तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला, वक्त बदल गया, देश गुलामी की जंजीरों में जखड गया, हम विकास के लिए तरस्ते रहे, आज फिर भारत, विकास की और सफलता पूर्वक कदम बढ़ा रहा है, तब भी, विश्व कल्यान की राह पर अतल है, याद करिए, इस सताबदी की शुरुवात के समय, वाइटू के संकट आया था, भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उच संकट से निकाला था, आज हमारे पास साधन है, हमारे पास सामर्थ है, हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है, हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे, अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे, सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे, ये हम कर सकते हैं, और हम जरूर करेंगे, साथियो, मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं, हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा, सब कुछ द्वस्त हो गया था, ऐसा लगता था, मानो कच्छ मौत की चादर ओड़ कर सो गया हो, उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था, कि कभी हालत बदल पाएंगे, लेकिन देखते ही देखते, कच उठ खड़ा हुआ, कच चल पड़ा, कच बढ़ चला, यही हम भारतियों की संकल परशक्पी है, हम ठान लें, तो कोई लक्ष असंभव नहीं, कोई राह मुश्किल नहीं, और आज तो, चाह भी है, राह भी है, यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना, भारत की संकल परशक्पी ऐसी है, कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है, साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भग्वे इमारत, पांच पीलर्स पर खड़ी होगी, पहला पीलर, इकनोमी, एक ऐसी एकनोमी, जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं, बल्कि कॉंटम जम्प लाए, दूसरा पिलर, इन्फास्ट्रक्चर, एक ऐसा इन्फास्ट्रक्चर, जो आधुनिक भारत की पहचान बने, तीसरा पिलर, हमारी सिस्ट्रिम, एक ऐसा सिस्ट्रम, जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं, बल्कि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली, टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो, चौधा पिलर, हमारी डेमोग्राफी, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी, हमारी ताकत है, आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है, पांचवा पिलर, डिमांड, हमारी अर्थे ववस्ता में, डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है, जो ताकत है, उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है, देश में डिमांड बढ़ाने के लिए, डिमांड को पूरा करने के लिए, हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है, हमारी सप्लाई चेन, हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्था को हम मजबूत करेंगे, जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो, हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो, साथियों, कोरोना संकड का सामना करते हुए, नए संकल्प के साथ, मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ, ये आर्थिक पैकेज, आत्म निर्भर भारत भ्यान, आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा। साथियों, हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टना की थी, जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे, और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है, उसे जोड़ दें, तो ये करीब-करीब बीस लाग करोड रुपिय का है, बीस लाग करोड रुपिय का है, ये पैकेज, भारत की जिडिपी का, करीब-करीब दस प्रतिशत है, इन सब के जरिये, देश के विबिन वर्गों को, आर्थिक ववस्ता की कडियों को, बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज, दो हजार बीस में, देश की विकास यात्रा को 20 लाग्स, 2020 में, आत्म निर्भर भारत भ्यान को, एक नई गती देगा, आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए, इस पैकेज में, लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज, सभी पर बल दिया गया है, ये आर्थिक पैकेज, हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं, जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्ब का मजबूत आधार है, ये आर्थिक पैकेज, देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में, देश वास्यों के लिए, दिन रात परिश्णम कर रहा है, ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्ष देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की व्यवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम शरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रेक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सीच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहन है ठेला लगाने वाले हैं पत्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साति हैं जो गरों में काम करने वाले भाई बेहन हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कश्ट जेले हैं तपश्या किया है त्याक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को मैसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब यह है उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो श्रमीक हो प्रवासी मदूर हो पशुपालक हो हमारे मच्छुवारे साती हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र स हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का ऐलान किया जाएगा साथियों कोरोना संकट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन इसका भी महत्वब बराबर समझा दिया है संकट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बलकि हम सबकी जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंड्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया उनकी ब्राणिंग की उन पर गर्व किया तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिद्दे हैं बलकि उनका घर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरीदने का आग्रे किया था ये भी कहां था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स दर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास्ता लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कौरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन सात ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदुरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चरण लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैं से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोड देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार कर्त व्यभाव से सराबोर हो कर्मडता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोग सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है अब सबका हमारे स्विशेश कारिक्रम में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने राष्ट को संबोधित किया और जब आज संबोधित किया तो आगे के रोड माप की एक